हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में बात करने वाले हैं SSC MTS में पूछे गए प्रश्न। अगर आप SSC MTS का एग्ज़ाम देने वाले हैं तो यह वीडियो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक देखकर जाते हैं अगर, तो इस वीडियो से आपको एग्ज़ाम में पाँच से छः क्वेश्चन देखने को मिलेगा। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न है। दे रखा है, दिए गए विकल्पों में से लुप्त संख्या ज्ञात कीजिए, यानी आपको बताना है इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी। तो इस तरह के प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर 132 और 144 कैसे लिखा गया है, तो क्या किया गया है, इस 12 में किससे गुणा करेंगे 132 आ जाएगा। तो इस 12 में से एक घटाएंगे तो कितना होगा, ग्यारह। तो क्या किया गया है, इस 12 में 11 से गुणा करेंगे 132 हो जाएगा। उसके बाद देखिए 144 यहाँ पर कैसे लिखा गया है, तो इस संख्या में 12 से गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा, 144 से। उसके बाद देखिए इसमें 42 कैसे लिखा गया है, उनचास कैसे लिखा गया है। तो क्या करेंगे, देखिए यहाँ पर 42 कैसे लिखा गया है, इसमें सात में किससे गुणा करें बयालीस हो जाए। तो क्या किया गया है, इस सात संख्या से एक कम करेंगे तो कितना हो जाएगा, छः। उसके बाद क्या करेंगे, इस सात में छः से गुणा करेंगे, सात छः बयालीस है। उसके बाद देखिए उनचास यहाँ पर कैसे लिखा गया है, इसी संख्या में सात से गुणा करेंगे, यानी स्वयं में सात में सात से गुणा करेंगे तो कितना होगा, सात सत्ते उनचास। यही पैटर्न इसमें भी लगेगा। देखिए यहाँ पर क्या देखा है, नौ, नौ से एक कम करेंगे कितना होगा, आठ। इन दोनों का आपस में गुणा, नौ अठे बहत्तर। तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कितना आएगा, बहत्तर आएगा। उसके बाद देखिए इक्यासी कैसे लिखा गया है, इस नौ में नौ से गुणा करेंगे तो नौ नौ इक्यासी। तो इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कितना आएगा, बहत्तर। तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब है ऑप्शन नंबर डी, इस क्वेश्चन का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन है दे रखा है, निम्नलिखित श्रृंखला में अगला पद का चयन करें, यानी बताना है यहाँ पर अगला पद कौन सा आएगा। तो इसमें क्या पैटर्न चल रहा है, देखिए पी से हो रहा है आर तो प्लस हो रहा है दो, आर से हो रहा है टी तो हो रहा है प्लस दो, टी से हो रहा है वी तो हो रहा है प्लस दो, वी से हो रहा है एक्स तो प्लस किया कितना जा रहा है दो। तो पैटर्न क्या चल रहा है, सभी में दो दो प्लस किया जा रहा है, यही पैटर्न आगे भी लगेगा। अगर आप एक्स में दो ऐड करेंगे तो क्या आएगा, आएगा यहाँ पर जेड। उसके बाद देखिए सी से हो रहा है एफ, तो क्या किया जा रहा है, सी में अगर आप तीन जोड़ेंगे तो क्या आएगा, एफ। एफ में तीन जोड़ेंगे तो देखिए आई हो रहा है तो प्लस कितना करेंगे तीन, आई से हो रहा है एल तो प्लस करेंगे तीन, एल से हो रहा है ओ तो प्लस करेंगे तीन। तो पैटर्न क्या चल रहा है, प्लस तीन प्लस तीन प्लस तीन, यानी सभी में प्लस तीन जोड़ा जा रहा है। उसी प्रकार अगर यहाँ पर ओ में तीन जोड़ेंगे तो कितना आएगा, ओ में तीन जोड़ेंगे तो आएगा आर. तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा Z R. Option number बीस क्वेश्चन का राइट आंसर है जेड आर इस क्वेश्चन का सही जवाब है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, यदि बहत्तर गुणे चौवन को एफ लिखा जा रहा है तथा उनसठ गुणे इक्कीस को जे लिखा जा रहा है तो पैंसठ गुणे अट्ठाईस को क्या लिखा जाएगा? यानी आपको बताना है इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर क्या लिखा जाएगा। तो चलिए समझते हैं इस तरह के प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए क्या किया जा रहा है, बहत्तर गुणे चौवन को एफ कैसे लिखा गया है, तो क्या किया गया है, इनमें जो अंतिम संख्या है आपस में जोड़ लिया गया है। तो कितना, दो प्लस चार, देखिए ये हो गया दो, और इस चार को आपस में जोड़ेंगे तो क्या आएगा, और छः, तो छः नंबर पे अल्फ़ाबेट में क्या आता है, एफ है। तो इस तरीके से यहाँ पर एफ लिखा गया है। उसके बाद देखिए जे इसमें कैसे लिखा गया है, तो इसमें अंतिम संख्या क्या है, नौ, और अंतिम संख्या इसमें क्या है, एक। नौ में एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, दस हो जाएगा, और दस नंबर पे क्या आता है, जे आता है। यही पैटर्न इसमें भी लगेगा। तो देखिए क्या करेंगे, इस पाँच में आठ को जोड़ेंगे तो कितना होगा, तेरह होगा, और तेरह नंबर पे क्या आता है, अल्फ़ाबेट में यम आता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अगला प्रश्न दे रखा है, निम्नलिखित श्रृंखला में अगला पद का चयन करें। यानी बताना है आपको यहाँ पर अगला पद कौन सा आएगा। तो चलिए समझते हैं इस तरह के प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, तीन से हो रहा है छः, तो क्या किया गया है, इस तीन में अगर आप दो से गुणा करेंगे तो छः हो जाएगा। उसके बाद देखिए छः से हो रहा आठ है, तो क्या किया गया है, इस छः में दो जोड़ेंगे तो आठ हो जाएगा। उसके बाद देखिए आठ से हो रहा सोलह, तो इस आठ में दो से गुणा करेंगे तो सोलह हो जाएगा। उसके बाद देखिए सोलह से हो रहा है अट्ठारह है, तो प्लस दो किया जा रहा है। तो पैटर्न क्या चल रहा है, पहले दो से गुणा, उसके बाद प्लस दो, फिर दो से गुणा, फिर प्लस दो, तो आगे भी यही पैटर्न चलेगा। अब इसके बाद क्या करेंगे, गुणा करेंगे। अट्ठारह में दो से गुणा करेंगे तो कितना होगा, अट्ठारह दूना छत्तीस है। तो यहाँ पर अगला पद कौन सा आएगा, छत्तीस है। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से असंगत की पहचान करें। यानी कहना चाह रहा है चार ऑप्शन में से तीन ऑप्शन में एक ही पैटर्न चल रहा है और एक ऑप्शन में अलग पैटर्न चल रहा है, उसी को पता करना है। तो चलिए सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर चार कैसे लिखा गया है, तो देखिए डी का अल्फ़ाबेट नंबर कितना होता है, चार होता है। उसके बाद देखिए यू का कितना होता है, इक्कीस होता है। एक्स का कितना होता है, चौबीस होता है। एम का कितना होता है, यहाँ पर दे रखा दस। नहीं दोस्तों, एम अल्फ़ाबेट नंबर किस पे आता है, तेरह पर आता है। तो इसी का एक गलत लिखा गया है और सबका ए बी और सी में सबका अल्फ़ाबेट नंबर सही लिखा गया है, ऑप्शन नंबर डी में अलग चल रहा है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, दिए गए विकल्पों में से संबंधित अक्षर को चुनिए, यानी बताना है आपको इस क्वेश्चन मार्क के स्थान पर कौन सी संख्या आएगी, यानी जो पहले का संबंध दूसरे से है वही इस तीसरे का संबंध इस क्वेश्चन मार्क से कैसे होगा। तो चलिए समझते हैं इस तरह के प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, बी से लिख रहे हैं सी, तो प्लस कितना किया जा रहा है एक, तो इसमें भी वही पैटर्न लगेगा। एफ में अगर आप एक जोड़ेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पर होगा जी हो जाएगा। उसके बाद देखिए जे से हो रहा है के, तो प्लस एक किया जा रहा है, तो एन में अगर आप एक प्लस करेंगे तो क्या आएगा, ओ आएगा। उसके बाद देखिए आर से हो रहा है एस, तो प्लस एक किया जा रहा है, तो उसी प्रकार वी में एक प्लस करेंगे तो क्या आएगा, डब्लू। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा G O W, option number D इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अगला प्रश्न, निम्नलिखित श्रृंखला में अगला पद का चयन करें, यानी बताना है आपको यहाँ पर अगला पद कौन सा आएगा। तो चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, सात से हो रहा है आठ है तो प्लस एक किया जा रहा है, आठ से हो रहा है ग्यारह तो प्लस तीन किया जा रहा है, ग्यारह से हो रहा है यहाँ पर सोलह तो प्लस पाँच किया जा रहा है, सोलह से हो रहा है यहाँ पर तेईस तो प्लस सात किया जा रहा है। तो पैटर्न क्या चल रहा है, पहले एक जोड़ा गया, फिर प्लस तीन जोड़ा गया, प्लस पाँच जोड़ा गया, प्लस सात जोड़ा गया। तो पैटर्न क्या है, इन दोनों यानी इन सभी के बीच दो दो का गैप है, तो इसमें भी हो जाएगा। इस सात में कितना जोड़ेंगे, दो, तो कितना हो जाएगा नौ। उसके बाद है इस तेईस में नौ को जोड़ेंगे तो कितना होगा, बत्तीस होगा। तो यहाँ पर अगला पद कितना आएगा, बत्तीस है। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, अगला प्रश्न, उस विकल्प का चयन करें जो तीसरे पद से उसी तरह संबंधित है जिस प्रकार दूसरा पद पहले पद से संबंधित है, यानी जिस प्रकार पहले पद का दूसरे संबंधित है वही तीसरे पद का संबंध इस क्वेश्चन मार्क से कैसे होगा। तो चलिए समझते हैं। तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, के से हो रहा है यल है तो प्लस कितना किया जा रहा है, एक किया जा रहा है। यही पैटर्न आगे भी लगेगा। ए में अगर एक जोड़ेंगे तो क्या होगा, बी होगा, तो यहाँ बी लिख लिए। उसके बाद देखिए एन से हो रहा है यहाँ पर ओ, तो प्लस एक किया जा रहा है। उसी प्रकार डी में अगर आप एक प्लस करेंगे तो क्या आएगा, ई आएगा। उसके बाद एक क्यू से हो रहा है आर, तो प्लस एक किया जा रहा है। जी में प्लस एक करेंगे तो क्या आएगा, एच आएगा। उसके बाद ये टी से हो रहा है यू, तो प्लस एक किया जा रहा है। जे में एक प्लस ऐड करेंगे तो क्या होगा, के। तो इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा B E H K. Option number इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन अगला प्रश्न दे रखा है, चार बच्चे पी क्यू आर तथा एस एक सीढ़ी के ऊपर हैं। आगे दे रखा है पी सीढ़ी पर क्यू से ऊपर है। तो देखिए यहाँ पर बनाएंगे पी को, पी किससे ऊपर है, यहाँ पर दे रखा है क्यू से ऊपर है, तो यहाँ पर क्यू बना लिए। आगे दे रखा है क्यू जो है ना पी तथा आर के बीच में है। जो देखिए यहाँ पर क्यू है ना पी तथा आर के बीच में है, तो पी यहाँ पर है, आर को यहाँ बनाएंगे तभी तो क्यू बीच में होगा ना, तो हो गया। आगे दे रखा है यदि एस पी से भी ऊपर है, देखिए एस जो है ना इस पी से भी ऊपर है, तो एस को बनाएंगे यहाँ। क्वेश्चन में दे रखा है तो नीचे से तीसरा कौन है, तो नीचे देखिए पहला दूसरा तीसरा, तो तीसरा कौन है, पी। तो इस क्वेश्चन का राइट जवाब होगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अगला प्रश्न है, निम्नलिखित श्रृंखला में अगला पद का चयन करें, यानी बताना है यहाँ पर अगला पद कौन सा आएगा। तो चलिए समझते हैं इस क्वेश्चन में क्या पैटर्न चला है। तो देखिए यहाँ पर हो रहा है डी से हो रहा है एफ, तो प्लस दो किया जा रहा है। एफ से हो रहा है एच, तो प्लस दो किया जा रहा है। एच से हो रहा है जे, तो प्लस दो किया जा रहा है। तो पैटर्न क्या चल रहा है, सभी में दो दो प्लस किया जा रहा है। तो यही परिवर्तन आगे भी होगा। अगर आप जे में दो जोड़ेंगे तो क्या आएगा, एल आएगा। उसके बाद देखिए के से हो रहा है यहाँ पर जे, तो माइनस एक हो रहा है। जे से हो रहा है यहाँ पर आई, तो कितना माइनस हो रहा है, यहाँ पर एक हो रहा है। आई से हो रहा है एच, तो माइनस एक हो रहा है। तो पैटर्न क्या चल रहा है सभी में, minus one minus one minus one है। तो आगे भी होगा, एच में से अगर आप ए वन है घटाएंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे आएगा जी। उसके बाद देखिए वाई से हो रहा है यहाँ पर डब्लू, तो क्या किया जा रहा है, माइनस दो। डब्लू से हो रहा है यहाँ पर क्या हो रहा है, यू, तो माइनस दो किया जा रहा है। यू से हो रहा है एस, तो माइनस दो किया जा रहा है। आगे भी दो माइनस करेंगे, अगर एस में से आप दो घटाएंगे तो क्या आएगा, यहाँ पे आएगा क्यू। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा एल G Q इस क्वेश्चन का सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अगला प्रश्न, एक ही पासे की दो भिन्न स्थितियों को दर्शाया गया है। यदि संख्या छः निचले फलक पर है तो ऊपरी फलक पर कौन सी संख्या होगी। देखिए इस तरह के प्रश्न को कैसे सॉल्व करते हैं, चलिए समझते हैं। सबसे पहले क्या करते हैं, जो दोनों में कॉमन होते हैं उसे पता करते हैं। तो देखिए इसमें इसमें कॉमन एक है, इसमें भी कॉमन एक है। इसके बाद क्या करते हैं, क्लाकवाइज इसमें घूमते हैं। तो देखिए यहाँ पर ऐसे क्लाकवाइज घूमेंगे, उसके बाद लिखेंगे। तो पहले एक है तो एक लिखेंगे, उसके बाद क्लाकवाइज घूमेंगे, फिर पाँच आएगा तो पाँच लिखेंगे, उसके बाद क्या आएगा छः, तो लिख लिए। अब इसमें लिखेंगे तो पहले एक है तो एक लिखेंगे, इसके बाद घूमेंगे ऐसे ना क्लाकवाइज, फिर क्या आएगा तीन आएगा, तो यहाँ तीन लिखेंगे। उसके बाद कितना है दो, तो यहाँ दो लिखेंगे। हमसे क्या पूछा है, छः के निचले फलक पर है तो ऊपरी फलक पर कौन सी संख्या होगी। तो देखिए इसका विपरीत कौन सा है, ये दो है ना, तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का सही जवाब होगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अगला प्रश्न। दोस्तों यहाँ से हम जीके के क्वेश्चन देखने वाले हैं। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न दे रखा है, मरूनी किस राज्य का लोक नृत्य है? तो इसका राइट जवाब है ऑप्शन नंबर बी सिक्किम राज्य का मरूनी लोक नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से इक्ता प्रथा की शुरुआत किसने की थी? तो इसका सही जवाब है इल्तुतमिश ने इक्ता प्रथा की शुरुआत की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय विज्ञान संस्थान के प्रथम भारतीय डायरेक्टर कौन थे? तो इसका सही जवाब है option number A C V Raman थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, ब्रिटिश संसद का सदस्य बनने वाला पहला भारतीय कौन था? तो इसका सही जवाब हो जाएगा option number A Dadabhai Naoroji थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही जवाब है option number B Badruddin Tayyab भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के प्रथम मुस्लिम अध्यक्ष थे। तो इसका सही जवाब है option number B Badruddin Tayyab. Next question, next question दे रखा है, निम्नलिखित में से प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष कौन थे? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी।
के सी नियोगी प्रथम वित्त आयोग के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से वनस्पति घी के उत्पादन में कौन से गैस का प्रयोग किया जाता है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बीस क्वेश्चन का राइट आंसर होगा हाइड्रोजन गैस का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से ब्रेल लिपि की खोज किसने की थी? तो इसका सही जवाब है option number A Louis Braille ने ब्रेल लिपि की खोज की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर सी, वर्तमान समय में भारतीय संविधान में कुल बारह अनुसूचियां हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, निम्नलिखित में से क्रिकेट का प्रथम विश्व कप किस वर्ष हुआ था? तो देखिए क्रिकेट का प्रथम विश्व कप कब हुआ था? तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी उन्नीस सौ पचहत्तर में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है अगला प्रश्न, दल बदल विरोधी कानून से संविधान का कौन सा संशोधन संबंधित है? तो इसका सही जवाब है ऑप्शन नंबर बी बावनवां संविधान संशोधन दल बदल कानून से संबंधित है। दोस्तों इस वीडियो में हमने सभी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कराए हैं। अगर वीडियो पसंद आए हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और वीडियो को सभी साथियों के पास शेयर कीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।